वेलकम टू ओवर य्यूट्यूब चैनल इंग्लिश लिट्रेचर देशं कैसे आप सब उम्मीद करती हूं आप सब खेरएस्से होंगे आज चोहम टॉपिक क्याना में इस वीडियो यूपिक डिसकस्त करने जदेश्ड से हूं इस इंदू थ्सकतव कनले की वहाइ जो के English language में लिखा गया हो English literature कहलाता है ज़रूरी नहीं है के literature Britishers ने लिखा हो Americans ने लिखा हो Western people ने लिखा हो European ने लिखा हो in short white men ने लिखा हो white men ने या फिर goron ने लिखा हो in short सादा लबजों में ज़रूरी नहीं है इसके अंदर वो सब writers भी आजाते हैं जो के England से तो belong नहीं करते लेकिन उन्होंने अपना काम English में लिखा है जैसे के आपने Joseph Conrad पड़ा वो Poland में पैदा हुआ था Robert Burns पड़ा आपने, वो Scottish था James Joyce पड़ा, वो Irish था इस तरह से Edgar Allen Poe पड़ा, वो American था इस तरह से आपने different writers पड़े ठीक है, वो different countries से बिलोंग कर रहे थे तो सादा लफजों में, जो English literature है न वो as diverse है, as the varieties and dialects of English spoken around the world उतना ही तबदील और उतना ही फैला हुआ है जितनी की यहां पे English spoken around the world की varieties है वो जितने के यहां पे dialects है ठीक है, in short English literature, जो literature English में लिखा जाता है वो है जरूरी नहीं, यह सिर्फो सिफ England का ही हो different countries के writer भी जो English में लिखते हैं उनका literature भी English literature काउंट होता है यहां हमारा यह topic खतम हुआ Thank you so much for watching this video कोई question हो, आप पूछ सकते हैं Allah Hafiz